Nasal furunculosis नाक के ये पार्ट जो है, नाक का अंदर में सबसे सामने का पार्ट जो है, वो स्किन लाइंड है, बाहर का स्किन थोड़ा अंदर भी जाएगा। वो स्किन लाइंड एरिया जो है, वो है नेसल वेस्टिबुलर एरिया। वो स्किन लाइंड है तो स्किन में नॉर्मली हेयर सेल रहेगा। तो हेयर सेल में डिविजन डिफरेंट डिविजन है, पार्ट्स है। अब उसमें थर्ड लाइन आप देखिए, एक line, second line, third line. Third line जो मार्क किया है वो है हेयर का हेयर फॉलिकल। तो जब हेयर फॉलिकल के उधर एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, वो है फरंकुलोसिस। तो फरंकुलोसिस जब वो वेस्टिबुलर एरिया में नाक में है, वो हुआ नेसल वेस्टिबुलर फरंकुलोसिस। उसका रीजन, कॉमन कारण यह है कि कुछ ना कुछ लोकल ट्रॉमा नाक में आता जाएगा, रब करते रहेंगे, जितना रब करते जाएंगे तो वो एरिया ड्राई होने का चांस है। इसको स्किन होने के कारण बैक्टीरिया है, कॉमन रहेगा, तो इन्फेक्शन अंदर जा सकता है। और अगर जो पेशेंट का पेशेंट का immunity system, body protective system बहुत वीक है, जैसे कि डायबिटिक पेशेंट्स में, पेशेंट्स कोई स्टीरॉइड्स लॉन्ग टर्म ले रहे हैं और ऑर्गन ट्रांसप्लांट पेशेंट है और एंटीबायोटिक बहुत दिन ले रहे हैं, ऐसा पेशेंट्स में उनका इम्यून सिस्टम कम रहेगा, ऐसा पेशेंट्स में भी फरंकुलोसिस बार बार आ सकता है। अभी कॉमन presentation क्या है, तो पेशेंट ये बताएंगे कि ये जो एरिया है उधर थोड़ा पेन कर रहा है, और जैसे वो बढ़ता जाएगा पेन, सूजन भी बढ़ता जाएगा, उतना एरिया लाल हो जाएगा, सूजन के सेंटर में एक येलो नहीं तो वाइट स्पॉट जैसा दिखेगा। तब तक फुल सूजन भी आ जाएगा, दर्द भी ज़्यादा रहेगा और देखने में और टच करने में छूने नहीं देगा, उतना दर्द भी रहेगा, छूने नहीं देगा, छूना भी मत, उसका कारण मैं बताऊंगा बाद में। अभी इसका investigation, तो पेशेंट डायरेक्टली आ रहे हैं हमारे पास, फर्स्ट विजिट है, इसको पहले कभी भी नहीं हुआ तो डायरेक्टली इन treatment स्टार्ट कर सकते हैं investigation बिना। अगर जो हम investigation करेंगे तो ब्लड टेस्ट में बैक्टीरिया है बोल के सूजन आने का चांसेस है। अगर जो इसमें थोड़ा सा पस डिस्चार्ज कुछ है तो वहाँ से स्वैब लेके भेजेंगे तो कौन सा बैक्टीरिया है और उसका अगेंस्ट कौन सा स्पेसिफिक एंटीबायोटिक दे सकते हैं वो भी पता चल सकता है। तो समझो एक पेशेंट मरीज है, उसको एक साल में दो नहीं तो तीन बार ऐसा नेसल फरंकुलोसिस बार बार आ रहा है, तो ऐसा मरीज में ब्लड शुगर ज़्यादा है कि देखना है, मस्ट है वो, क्योंकि अगर जो पेशेंट डायबिटिक है, जब तक वो ब्लड शुगर कंट्रोल नहीं करते तब तक ये नेसल फरंकुलोसिस दोबारा आता रहेगा। अगर जो पेशेंट बता रहे हैं कि ऑलरेडी वो डायबिटिक है, ब्लड टैबलेट ले रहे हैं नहीं तो इंसुलिन ले रहे हैं, तो ये चेक करना है कि ये पहले ये चेक करना है कि उनका शुगर कंट्रोल में है, और ये भी चेक करना है कि लास्ट तीन महीने में उनका ब्लड शुगर कंट्रोल में था कि नहीं।
वो हीमोग्लोबिन ए वन सी करेंगे तो पता चल जाएगा। तो ये हुआ investigation के बारे में। treatment treatment जो है ऑरल एंटीबायोटिक चाहिए, हायर एंड एंटीबायोटिक चाहिए, सात से दस दिन चाहिए। क्यों हायर एंड और लॉन्गर ड्यूरेशन चाहिए मैं बताऊंगा बाद में। ऐसा ही पेन किलर भी चाहिए, दर्द कम होने के लिए, सूजन कम होने के लिए भी। और अगर जो पेशेंट इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, मतलब उनका बॉडी इम्यूनिटी सिस्टम वीक है, तो एडमिट करके ही देना पड़ेगा। और समझो इधर furunculosis हो गया, साथ साथ में सूजन है, कॉम्प्लिकेशन है, तो भी एंटी, एंटीबायोटिक एडमिट करके ही देते हैं। तो ये treatment है। साथ साथ में दिन में दो बार, सुबह में और रात में इधर लोकल वार्म एप्लीकेशन करेंगे तो अच्छा है। अभी ये topic nasal vestibular furunculosis related topic, इसका रिलेटेड मैं एक, एक दो पॉइंट बताना चाहता हूं कि फेस में लो, ये नाक का लोअर पार्ट, नीचे का पार्ट और वो अपर लिप, ये दोनों मिलाएंगे तो ये जो एरिया मार्क्ड है वो है, ये जो एरिया है वो है danger area of the face, क्योंकि इसके आसपास है वीनस सिस्टम ब्लड जा रहा है। ये फेस में है जो वीनस सिस्टम है वो फेस के अंदर का वीनस का सिस्टम के साथ कनेक्टेड है, इसके अंदर का सिस्टम के साथ कनेक्टेड है। ये वीनस सिस्टम जो है, जो वीनस सिस्टम ब्रेन को जा रहा है उससे कनेक्टेड है। ये जो है सीधा ब्रेन का वीनस सिस्टम से कनेक्टेड है। तो क्या होता है, जब ये एरिया में इंफेक्शन हो गया, यानी कि furunculosis जैसा, nasal furunculosis जैसा, और पेशेंट ऐसा बार बार ऐसा छू रहा है, स्क्वीज कर रहा है, तो वहां से इंफेक्शन स्प्रेड होके ये वीनस सिस्टम में आ जाएगा, यहाँ से इधर आ जाएगा, वहाँ से स्प्रेड होके ब्रेन भी जा सकता है। तो बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। तो इसलिए मैं बता रहा था पहले कि एंटीबायोटिक दो भी दे रहे हैं, वो सिर्फ नाक नहीं, फुल एरिया कवर करने का इक्विवेलेंट एंटीबायोटिक देना है, हायर एंड पे देना है, हायर डोज देना है और सात दिन से दस दिन तक देना है। और टेक होम एडवाइस ये भी पहले भी बताया था कि एरिया छूना मत और बार बार स्क्वीज भी मत करना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी इसका कॉम्प्लिकेशंस जो है, एक तो बता दिया कि स्प्रेड करके ब्रेन जा सकता, और दूसरा जो है यहाँ से स्प्रेड होके अपर लिप और फेस फुल सेल्यूलाइटिस यानी मतलब सूजन हो सकता है, और नाक का सेप्टम जो है, ब्रिज जो अंदर जो दिख रहा है उसके ऊपर पस भी जमा हो सकता है। ये है कॉमन कॉम्प्लिकेशंस। तो टेक होम मैसेज ये है, और घर में ये फॉलो करना है कि दिन में दो बार वार्म एप्लीकेशन देना है और ये एरिया छूना मत और स्क्वीज भी मत करना। तो ऐसा नेसल वेस्टिबुलर furunculosis मैनेज किया जाता है। शुक्रिया।